नमस्कार, राइज न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
यूपी के बहराइच में भेड़िए और पीलीभीत में सियार के आतंक के बाद पश्चिमी यूपी के संभल में भी भेड़िए के आतंक से लोगों में दहशत फैल गई है। ताज़ा मामले में संभल जिले के शिवराजपुर गांव में भेड़िए ने चार लोगों को अपना निशाना बनाया है। इससे गांव में डर का माहौल है। खतरे को देखते हुए जिलाधिकारी डॉक्टर राजेंद्र पैंसिया ने अधिकारियों को अलर्ट पर रहने के निर्देश दिए हैं। भेड़िए के हमले में बुजुर्ग महिला के घायल होने की जानकारी मिलने के बाद डीएम राजेंद्र पैंसिया और एसपी कुलदीप गुनावत के साथ वन विभाग की टीम बहजोई के शिवराजपुर गांव पहुंची। डीएम ने वन विभाग के अधिकारियों को भेड़िए नुमा जानवर की तलाश जारी रखने के निर्देश देने के साथ ही उन्हें अलर्ट पर रहने को कहा है, ताकि जिले में इस तरह की कोई अन्य घटना न घटित होने पाए।
पगमार्क देखने के बाद जो कल की घटना हुई थी जिसमें दो बच्चे घायल हुए थे और एक राम बेटी नाम से जो महिला थी वो भी घायल हुई थी और एक माया देवी थी जो जिसका हाथ नोच खाया गया था, उनको अलीगढ़ रेफर कर दिया गया है। बाकी तीनों सही हैं और उनको रेबीज का इंजेक्शन भी लगा दिया गया है। पगमार्क से ये प्रतीति हो रही है कि सीआर हो सकता है या कोई पागल कुत्ता भी हो सकता है, लेकिन सीआर थोड़ा अधिक लग रहा है क्योंकि उसके पगमार्क बहुत छोटे हैं और इस मौसम में सीआर पागल भी हो जाते हैं। हमारी पूरी टीम यहाँ पे है, आज हमने बैठक भी ली है और चारों ओर जो हमारे फॉरेस्ट के गार्ड हैं, पुलिस फोर्स है और विकास और प्रशासन के लोग हैं वो यहाँ रहेंगे। कहीं पर भी कोई दिखाई देता है तो फिर उसको पकड़ा जाएगा।